हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? मैं पूनम स्वागत करती हूं आपका let's vlog with Poonam में। आज मैं शेयर करूँ आप सबके साथ मूली के पराठे, जिसे हम खूब सारी फीलिंग भरकर बनाएंगे और ये बिल्कुल भी फटेंगे नहीं, आपके फेवरेट बन जाएंगे। जब भी आप बनाएंगे मूली के पराठे तो इसी तरह से बनाना पसंद करेंगे। तो चलिए बनाते हैं। मूली के पराठे बनाने के लिए यहाँ पर सबसे पहले हम लेंगे चार मूली और दो मीडियम साइज़ के यहाँ पर प्याज लिए हैं। इनका हम छिलका उतार लेंगे अच्छे से और इनको हम कद्दूकस कर लेंगे। प्याज और मूली को यहाँ पर कद्दूकस कर लिया है और यहाँ पर डालेंगे आधा चम्मच के करीब नमक और इनको अच्छे से मिक्स करके हम यहाँ पर रख देंगे दस मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए। दस मिनट बाद देखिए यहाँ पर मूली ने पानी अच्छे से छोड़ दिया है। इसको हम बिल्कुल टाइट हाथ से निचोड़ लेते हैं, इसमें बिल्कुल मॉइस्चर नहीं रहना चाहिए। अगर आप चाहे तो इसे कोई भी कपड़ा ले लीजिए कॉटन का और उससे अच्छे से निचोड़ लीजिए। और यहाँ पर देखिए मूली को मैंने अच्छे से निचोड़ लिया है एकदम से टाइट हाथ से, और जो पानी बचा है उसमें हम आटा लगाएंगे। और यहाँ पर मूली को हम अच्छे से खोल लेते हैं, ये एकदम से चिपक गई है। अब इसमें डालेंगे ये मूली के पत्ते थे, मैंने जो कच्चे कच्चे थे उसको निकाल के अलग से और बिल्कुल बारीक कट कर लिया है, वो इसमें डाल देते हैं। थोड़ा सा डालेंगे इसमें हरा धनिया। अब इसमें डालें हरी मिर्च, लहसुन और अदरक का जो पेस्ट बना के रखा था एक चम्मच, वो एक चम्मच डालेंगे धनिया पाउडर। धनिया पाउडर इसमें आप ज़्यादा भी यूज़ कर सकते हैं, अगर इसमें मॉइस्चर है तो वो इसको सोख लेगा। यहाँ पर अमचूर पाउडर और थोड़ा सा यहाँ पर डाला है भुना हुआ जीरा और थोड़ा सा यहाँ पर डालेंगे हम लाल मिर्च का पाउडर। लाल मिर्च को आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं अगर आपको ज़्यादा तीखा पसंद है तो। अब इसमें डालेंगे हम आधा चम्मच नमक। नमक याद रखें हमने पहले भी डाला था और बाद में ही डालना जब हमें पराठे बनाने हैं। यहाँ पर मैंने दो छोटी छोटी लोइयाँ बना ली है और याद रहे आटा हमें मूली का जो पानी निकला था उसी में से बनाना है। और अब इसको हम अच्छे से बेल लेते हैं, एकदम से पतली पतली रोटियाँ बनानी है, दो बना लेते हैं। इस तरह से आप पराठे बनाएंगे तो आपकी फीलिंग जो बिल्कुल भी फट कर बाहर नहीं निकलेगी और एकदम से चाहे कितनी भी फीलिंग आप इसमें डाल लें और टेस्टी इतने बनेंगे बहुत ही ज़्यादा। यहाँ पर देखिए मैं खूब सारी इसमें फीलिंग भर देती हूँ और इसको अच्छे से फैला देते हैं और इसके ऊपर हमने जो दूसरी रोटी बना के रखी थी वो इसके ऊपर लगा देते हैं और हाथ से हम इसको चारों तरफ से दबा देंगे हल्के हल्के हाथ से, ताकि ये अच्छे से चिपक जाए। और उसके बाद इसको हम अच्छे से बेल देंगे, हल्के हल्के हाथ से ही हम बेलन से इसको फैलाएंगे और इस तरह से हमारी जो फीलिंग है चारों तरफ से फैल जाएगी। और लीजिए यहाँ पर बढ़िया सा पराठा बनकर हमारा हो गया है तैयार। और इसी तरह से हम सारे पराठे बना लेंगे। अब हम पराठे को अच्छे से सेक लेते हैं। हमें यहाँ पर गैस की फ्लेम जो है मीडियम टू लो ही रखनी, क्योंकि मीडियम टू लो फ्लेम पर जो पराठे बनाएंगे एकदम से क्रिस्पी और बढ़िया टेस्टी बनकर तैयार होंगे। एक तरफ से जैसे ही हमारा पराठा सिक जाएगा हम इसको पलट लेंगे। और यहाँ पर पराठे में जो घी में बना रहे, घी में बनाए हुए पराठे बहुत ही टेस्टी बनते हैं। आप चाहे तो इसकी जगह पे कोई भी ऑयल इस्तेमाल कर सकते हैं। आप दोनों साइड देखिए यहाँ पर मैंने घी लगा दिया है और इसको हम लो टू मीडियम फ्लेम पर अच्छे से सेक लेते हैं। देखिए कितना अच्छा कलर आया पराठे का।
और इसी तरह से सारे पराठे बना लेंगे। लीजिए यहाँ पर हमारा बढ़िया सा टेस्टी खाना बनकर हो गया तैयार। और जिसे भी खिलाएंगे वो आपकी तारीफ़ ही करेगा, यकीन मानिए। और एक बार इस तरह से बना के ज़रूर देखिएगा और बाद में शेयर कीजिएगा कि आपको ये पराठे की रेसिपी कैसी लगी। अगर आपको मेरी वीडियो थोड़ी सी पसंद आए तो लाइक, शेयर एंड कमेंट कर दीजिए। अगर आप मेरे चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you, bye and take care.